हम ऐसे स्टॉक की बात कर रहे हैं, ऐसे कंपनी की बात कर रहे हैं और जिस सेक्टर की हम बात कर रहे हैं वो है बैंक। और बैंक में जो एक बैंक है उसका हो गया है बहुत बड़ा नुकसान, इतना बड़ा नुकसान कि रोड पे आ जाएंगे लोग अगर उसका स्टॉक प्राइस नीचे चला गया इस LOSS की वजह से। और जाएगा, बेशक जाएगा, क्योंकि इतना बड़ा LOSS तो आज तक इस कंपनी ने उठाया नहीं है। और LOSS तो छोड़िए, इतना ज़्यादा इसने कभी प्रॉफिट करके नहीं दिया, यानी कि इसने प्रॉफिट करके दिया 920 करोड़ का, मैक्सिमम प्रॉफिट 920 करोड़ का, और इसने LOSS दे दिया 3000 करोड़ का। देखिए, कोई बैंक अगर 3000 करोड़ का LOSS दे दे तो वो फिर टिक नहीं पाती Stock Market में। उसका स्टॉक प्राइस जो देखेंगे आप वो हवा से बहता हुआ बिल्कुल नीचे पहुंच जाएगा। इतना ज़्यादा LOSS, और इतना केवल इतना दिया है इसने आज तक प्रॉफिट 920 करोड़, जो कि इसका मैक्सिमम प्रॉफिट रहा है। और लास्ट ईयर की अगर बात करें तो, तो फिर ये 920 से भी कम रहा है। तो 3000 करोड़ का अगर LOSS जिस कंपनी को मिला है उसका हम अगर quarter Result देखें, quarter क्योंकि इसका रिजल्ट आ गया है और कल ही इसका रिजल्ट आया है, और इसे हम देखें तो देखिए इसका रेवेन्यू देखेंगे अगर तो यहाँ पे तो सब सही चल रहा था, देखिए कितना बढ़िया चल रहा है। यहाँ पे अगर जून 2021 में देखेंगे तो 3410 करोड़ की यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट होती है, और सितंबर 2021 में जिसका कि रिजल्ट आया है अभी उसकी होती है इकतीस सौ इक्यासी, इकतीस सौ इक्यासी करोड़ की इसकी रेवेन्यू होती है। अब यहाँ पे तो सब ठीक है, आगे आने वाला जो ट्विस्ट है वो देखिए आप। यहाँ पे इंटरेस्ट मिलता है बैंक को इतना 1245 करोड़ का, लेकिन एक्सपेंसेस देखिए यहाँ पे कंपनी के एक्सपेंसेस कितने कम है, कोई बात नहीं, क्योंकि यहाँ पे जितनी रेवेन्यू उससे तो कम ही है ना, कोई बात नहीं। ये देखिए, ये तो आग ही लग गई, 3181 करोड़ का रेवेन्यू और 6456 रुपीज़ का LOSS, इतने एक्सपेंसेस हो गए। मतलब ये समझिए आप, आपको 100 रुपये की चीज़ बेचने में आपके 600 रुपये खर्च हो गए, तो कितना बड़ा LOSS है। आपके मान लीजिए 300 रुपये की चीज़ बेचने में आपके 600 रुपये खर्च हो गए, तो कितना बड़ा LOSS होगा इसमें। तो आप फाइनेंशियल अगर प्रॉफिट देखेंगे तो यहाँ पे माइनस में चला जाएगा, माइनस पैंतालीस सौ बीस करोड़। और अगर हम नेट प्रॉफिट अगर देखेंगे तो कंपनी हो गई 3000 करोड़ के LOSS में। देखिए यहाँ पे प्रॉफिट प्रॉफिट प्रॉफिट, और इसका मैक्सिमम प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो 972 करोड़ का आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा, जो कि 2019 सितंबर में था। 2020 सितंबर में आपको देखने को मिलेगा 920। अब ये दोनों सितंबर तो सही निकल गए दोनों साल के, लेकिन इसमें तो आग लगा दी इस कंपनी ने, इस बैंक ने तो आग लगा दी, क्योंकि ये बैंकिंग जो सेक्टर है वो बढ़िया था। लेकिन फिर भी आप देखेंगे कि जो सितंबर 2021 में आपने देखेंगे कि 3000 करोड़ का LOSS, 3000 करोड़ बहुत होते हैं। और ये अगर आप बैंक देखेंगे तो इतनी बेकार बैंक नहीं है, बहुत अच्छी बैंक है, लेकिन फिर भी आपको इतना ज़्यादा LOSS देखने को मिलता है। अगर प्रॉफिट और LOSS में हम देखेंगे तो रेवेन्यू आप वही देखेंगे बारह हज़ार आठ सौ।
निन्यानवे करोड़ का। इसमें आप देखेंगे एक्सपेंसेस बारह हज़ार आठ सौ बासठ करोड़ का और जो नेट प्रॉफिट है वो चला गया माइनस में उन्नीस सौ करोड़ का। ये ओवरऑल प्रॉफिट और LOSS है। तो इसमें देखिए कंपनी कितनी ज़्यादा LOSS में चली गई है। अब आप सोचेंगे कि इसका मार्केट पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो ऑब्वियसली बात है, ऑब्वियस सी बात है कि अगर कोई कंपनी जो प्रॉफिट में चल रही हो 500 करोड़ के आसपास और वो डायरेक्ट 3000 करोड़ के अगर LOSS में पहुंच जाए तो क्या होगा, जो स्टॉक प्राइस है वो डायरेक्ट नीचे आ जाएगा, वो गिरने लगेगा और इतना गिरेगा मुझे तो लग रहा है कि लोअर सर्किट भी लगना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि कोई होल्ड क्यों करेगा जब कोई बैंक इतनी ज़्यादा LOSS में चली जाए तो जो इन्वेस्टर हैं या जो रिटेलर्स हैं वो होल्ड क्यों करेंगे, वो जाएंगे बेचेंगे, सब कोई बेचेगा। और मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि आप थोड़ा सोच समझ के डिसीजन लें, क्योंकि जो अगर लोअर सर्किट लग गया उसके बाद आप बेच नहीं पाओगे अपना स्टॉक, कोई खरीदने वाला होगा ही नहीं, बेचोगे किसे, किसी को नहीं। इसी वजह से आप देखेंगे कि डिविडेंड पे आउट इस बार पहले हर बार दिया था, 2018 में, 19 में, 20 में नहीं दिया था, लेकिन 21 में दिया था मार्च में। अब जो है कंपनी ने कोई भी डिविडेंड नहीं दिया, कैसे देगी, अब दे भी नहीं सकती, इतना ज़्यादा LOSS कोई कंपनी अगर उठाएगी तो वो डिविडेंड कहाँ से दे पाएगी। अगर यहीं पे हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो आप देखेंगे प्रमोटर यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको ऑलमोस्ट 40% आपको प्रमोटर्स देखने को मिलेंगे। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर आपको देखने को मिलेंगे 33.6%, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर मिलेंगे 2.5% और पब्लिक जो है वो है 24%, ऑलमोस्ट 24%, पॉइंट टेन कम है, बाकी की आपको पब्लिक देखने को मिलती है। अब जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं, जिस बैंक की हम बात कर रहे हैं, उसका नाम है Bandhan bank limited. Bandhan bank limited, इसका मार्केट कैप अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट 47,000 पे आपको ये पहुंचता हुआ दिखेगा, क्योंकि छियालीस हज़ार नौ सौ चवालीस करोड़ तो इसका हो ही चुका है। करंट प्राइस आप देखेंगे दो सौ इक्यानवे है, हाई लगाया है इस बैंक ने 431 का, लो लगाया है दो सौ उनसठ का। बुक वैल्यू अगर देखेंगे तो एक सौ आठ रुपीज़। बुक वैल्यू से आप क्या पता करते हैं कि जो करंट का स्टॉक प्राइस है वो कितना ज़्यादा परसेंटेज, कितना ज़्यादा टाइम्स जो है वो ट्रेड कर रहा है। आर ओ सी फिर देखेंगे आप 7.87% आपको देखने को मिलेगी और R O E return on equity आपको देखने को मिलेगी 13.3%। ये काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलती है, लेकिन इस बार ये आपको ड्रॉप होती हुई दिखेगी। डिविडेंड यील्ड अगर आप देखेंगे 0.34% है, अच्छा डिविडेंड देती थी ऑलमोस्ट, ये हर साल तो नहीं देती थी लेकिन देती थी। फेस वैल्यू अगर देखेंगे एक शेयर की तो ये मिलेगी दस रुपीज़। Bandhan Bank के बारे में अगर हम देखें कि इसने जो लाइसेंस लिया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, आरबीआई से जो लाइसेंस लिया था, इन्होंने लिया था जून 17 2015 को। 2015 में ये बैंक आई थी और इसने जो अपना आईपीओ है वो लॉन्च किया था ऑलमोस्ट 2018 में। तो ये आपको कंपनी देखने को मिलती है, 18 में या 17 में किया था, I am confusing. तो ये अगर आप देखोगे टोटल, आप अगर यहाँ पे देखेंगे नेट मार्जिन, अगर नेट इंटरेस्ट आप देखेंगे तो ये देखिए कि आपको किस तरीके से चीज़ें देखने को मिलती हैं। नेट इंटरेस्ट मार्जिन 8.3 आपको देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ें हमारे काम की तो अभी नहीं है, खैर हमारे काम का जो है कि जो बैंक ने वो LOSS कितना किया, और LOSS इतना किया है कि ये जो बैंक है हो सकता है इसका स्टॉक प्राइस बहुत तेज़ी से नीचे आता हुआ आपको देखने को मिले। हो सकता है इसमें आपको लोअर सर्किट भी देखने को मिले। लोअर सर्किट लगेगा, बिल्कुल लग सकता है, क्योंकि कंपनी अगर कोई भी कंपनी हो, कोई भी बैंक हो, अगर इतना बड़ा LOSS करेगी तो जाहिर सी बात है कि वो टिक नहीं पाएगी Stock Market में, क्योंकि जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, जो शेयर होल्डर्स हैं वो आपको देखते हुए मिलेंगे कि ये सेल कर रहे हैं स्टॉक को। शेयर प्राइस आपको बहुत ड्रॉपली आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे अगर आप देखेंगे लास्ट फाइव डेज में यहाँ पे LOSS हुआ है सिक्स पॉइंट एट सिक्स परसेंट का, और यहाँ पे अगर फर्स्ट डे की अगर वन डे की अगर बात देखेंगे तो टू परसेंट का LOSS हुआ है। वन मंथ की अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो देखेंगे कि टू पॉइंट नाइन परसेंट का यहाँ पे जो स्टॉक प्राइस है वो ऊपर गया था। तो ये बैंक का आपको ज़रूर याद रखना है। अगर आप इस बैंक को होल्ड करते हैं तो बहुत सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा कि आपको इस बैंक में क्या करना है, क्योंकि हो सकता है कि ये बैंक फिर से आपको आते हुए देखे दो सौ रुपये पर। दो सौ रुपये पर तो ये बहुत जल्दी आ जाएगी, क्योंकि बहुत बड़ा LOSS है। और अगर आपने अभी तक अपना डीमैट अकाउंट नहीं बनाया तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप, आप स्टॉक में अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ब्रोकरेज हाउस आपको देखने को मिलता है आप स्टॉक, और इसमें आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।